हेलो दोस्तों, SPA classes 1 में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आप देख रहे हैं अपने चैनल को। यहाँ लिखा हुआ भूमाप पैमाना की इकाई, यहाँ जरीब है। जरीब है जो जरीब के बारे में दिया हुआ है। एक जरीब बराबर कितना होता है? सौ कड़ी होता है। एक जरीब में कितना होता है? सौ कड़ी होता है। और जरीब को कहते क्या है? जरीब है या चैन है, जरीब है या चैन है या जंजीर इसे बोलते हैं। तीनों चीज़ एक ही कहते हैं, जरीब, चैन, जंजीर एक ही चीज़ को कहते हैं। तो एक जरीब में कितना लट्ठा होता है? एक जरीब में सौ कड़ी होता है और एक लट्ठा, एक लट्ठा बराबर दस छोटी कड़ी होती है, एक लट्ठा बराबर दस कड़ी होती है। तो एक जरीब में कितना होगा? एक जरीब बराबर सौ कड़ी हो गया, एक जरीब बराबर सौ कड़ी या दस लट्ठा यह हो गया। और एक जरीब बराबर क्या होता है? देखिए, एक जरीब बराबर, एक जरीब बराबर छाछठ फीट होता है या एक जरीब बराबर बीस दशमलव जीरो एक दो मीटर होता है, बीस दशमलव जीरो एक दो एक मीटर होता है या एक जरीब बराबर बाईस गज होता है। यह पैमाना है, तो इस पैमाना से ही प्रश्न को हल किया जा सकता है। डिसमिल में कितना कड़ी होता है, तो यह डिसमिल में कितना कड़ी होता है कैसे ज्ञात करेंगे? तो देखिए, एक कड़ी, एक कड़ी बराबर कितना होता है? दशमलव छः छः फीट होता है। एक कड़ी बराबर दशमलव छः छः फीट होता है। दस कड़ी बराबर छः दशमलव छः फीट होता है, तो सौ कड़ी बराबर छाछठ फीट होता है। ये पैमाना आपको दिया हुआ, सौ कड़ी बराबर छाछठ फीट होता है, सौ कड़ी बराबर छाछठ फीट होता है। तो देखिए, अब इसको अगर हम डिसमिल में कितना ज़मीन होती है, तो डिसमिल में एक डिसमिल बराबर, एक डिसमिल बराबर कैसे निकालेंगे? एक डिसमिल बराबर एक हज़ार वर्ग कड़ी होता है। एक डिसमिल बराबर एक हज़ार वर्ग कड़ी होता है। तो एक हज़ार वर्ग कड़ी है तो देखिए एक डिसमिल बराबर एक हज़ार वर्ग कड़ी है तो एक छोटी कड़ी बराबर दशमलव छः फीट है, दशमलव छः छः फीट है। इनका आपस में गुणा कर देंगे, दशमलव चार तीन पाँच छः वर्ग फीट हो गए, एक हज़ार में है। तो एक कड़ी बराबर इतना है तो एक हज़ार कड़ी बराबर तो एक हज़ार कड़ी गुणे दशमलव चार तीन पाँच छः बराबर तीन अंक पर यहाँ है तो तीन अंक दशमलव खिसक जाएगा इधर तो चार तीन पाँच दशमलव छः ये वर्ग फीट आ गया। कितना आ गया? चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फीट आ गया एक डिसमिल में। एक डिसमिल में कितना कड़ी हो गया? एक हज़ार कड़ी है एक डिसमिल में, एक हज़ार वर्ग कड़ी है। तो एक डिसमिल में एक हज़ार वर्ग कड़ी है तो क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए देखिए यह अनुपात लग सकता है, जैसे ये बीस और ये पचास, यानी ये बीस कड़ी हो सकती है और ये पचास कड़ी ज़मीन हो सकती है। इस तरीके से इस अनुपात में निकाली जा सकती है। यह ज़मीन यह पच्चीस कड़ी बन जाए ज़मीन और नीचे ऐसे इसकी गहराई जो है चालीस कड़ी बन जाए तो भी ये एक डिसमिल ज़मीन बन जाएगी और ये भी एक डिसमिल ज़मीन बनेगी। तो इस तरीके से डिसमिल को निकाला जा सकता है। डिसमिल में कितने फीट कितने वर्ग कड़ी हैं इस तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। अच्छी लगी है तो लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।